PlayStore पे अपनी एप्लीकेशन अपलोड करना चाहें तो उसके लिए हमारे पास एप्लीकेशन की APK file होनी चाहिए जो हमने प्ले स्टोर को देनी है और वो उसको फिर पब्लिश कर देंगे। लेकिन ये इतना सिंपल नहीं है, हमें पहले स्टूडियो में आके एक APK generate करनी है, फिर हम कंसोल पे जाके वहाँ पर अपलोड करेंगे। तो सबसे पहले APK जो जनरेट करो वो आप साइंड APK use करो। एक तो नॉर्मल APK भी बिल्ड हो जाती है, लेकिन हम साइंड APK use करेंगे। दोनों में फ़र्क है ज़मीन आसमान का। जो साइंड APK होती है सिग्नेचर हुई, मतलब आपके सिग्नेचर है कि आपने बनाई है, आपकी बनाई, आपकी साइन की हुई एप्लीकेशन कोई और नहीं सबमिट करा सकता, आप खुद ही करोगे प्ले स्टोर पे सबमिट। या किसी की साइन की हुई एप्लीकेशन को उठा के प्ले स्टोर के ऊपर आप जो है वो फेसबुक की APK को नहीं अपलोड कर सकते।
लेकिन सर अगर हमने कोई फेसबुक या किसी दूसरी एप्लीकेशन से कुछ कॉपी किया।
नहीं, कुछ कॉपी करना और चीज़ है, बनाई तो आपने खुद है, जनरेट साइंड APK आपने खुद किया वो और अलग बात है, लेकिन किसी और की APK जो साइंड हो वो आप दोबारा से नहीं अपलोड कर सकते क्योंकि वो पूरा रिव्यू करते हैं। अच्छा, जनरेट साइंड APK करने से क्या होगा, दो फाइल जनरेट होती हैं, एक तो की और दूसरा APK file. तो की आप कहाँ पे स्टोर करना चाहते हो, अगर पहले से आपकी कोई एग्जिस्टिंग की पाथ आपने बताया वो बता सकते हो। एक ऐसा मतलब आप क्या कर लो, आप एक USB रख लो या अपनी ड्राइव के अंदर कोई ऐसी लोकेशन रखो जो सिक्योर है, वहाँ तक किसी की एक्सेस ना हो, वहाँ पर आपकी कीज़ पड़ी होंगी। तो मैं अभी क्या कर लेता हूँ, डेस्कटॉप के ऊपर ही
तो ये अगर व्हाट्सएप इसकी लोकेशन अगर मैनुअली चेंज कर दे कुछ इशू तो नहीं होगा?
लोकेशन ले लेते हैं, एक पाथ दे देते हैं कि कहाँ पर आप जो है वो अपनी की स्टोर करोगे इस एप्लीकेशन के लिए ना। तो मैं भी क्या करता हूँ, डेस्कटॉप पे ही कर लेता हूँ। Create, where is desktop, C drive, then ये रहा desktop. Clear? No, new create करनी है ना, पाथ क्रिएट
पिक्चर की ऊपर डबल क्लिक फाइल नेम के लिए, फाइल नेम से
JKS।
नीचे फाइल नेम,
नाम क्या रखोगे?
फाइल की डालनी की जनरेशन
की don't open.
फिर तो आपको ही ओपन करेगा।
फिर तो हर कोई करेगा।
अच्छा, सेटअप,
पर्सनल डाटा या don't open लिखो यहाँ कोई करे।
ठीक है, वायरस के नाम से एक JKS file बनेगी। इसका पासवर्ड हम बता देते हैं, सपोज मुश्किल सा पासवर्ड लगाते हैं 1234, और एलियस कुछ भी रख सकते हो आप।
बहुत मुश्किल है।
एलियस कैसे
एलियस मतलब कि इस फाइल का कोई निक नेम कह सकते हो आप, ठीक है।
क्या मतलब
और यहाँ पर मैंने बता दिया
ABC ABC।
ABC कर लेते हैं, पासवर्ड बता दिया। यहाँ पर पासवर्ड जो है वो, यहाँ पर पासवर्ड आप दोबारा सेम रख दो, नो प्रॉब्लम।
Sir ये एलियस पे सेम पे ही रख सकते हैं।
ये पासवर्ड वो है जो फ्यूचर में आपको दोबारा से ज़रूरत पड़ सकती है। कब? जब आप अपनी एप्लीकेशन अपडेट कर रहे हो, क्लियर।
ठीक।
तो ये पासवर्ड लाजमी याद रखने हैं कि जो आप इधर डाल रहे हो। फर्स्ट नेम,
किस चीज़ का एप्लीकेशन
अपना नाम, first name
and last name,
and last name.
Organisational unit
Organisational unit के इसको मैं कह लेता हूँ सपोज स्केट है, कंपनी का नाम, ऑर्गेनाइजेशन का एक पार्ट है ना, ये
ये उस कंपनी का नाम देंगे
अगर कोई भी ना हो तो फिर बनेगा।
कुछ भी रैंडम लिख दो। यहाँ पर भी ऑर्गेनाइजेशन सेम लिख लेते हैं। सिटी और लोकेशन के कहाँ से आप कर रहे हो, तो यहाँ पर मैं
इस्लामाबाद।
अच्छा, ये फिर बाद में चेंज हो सकता है ये
नहीं, ये नहीं चेंज होगा, ये जो की जनरेट हो रही है ये वही रहेगी।
हम दोबारा इसकी जनरेट कर सकते हैं ना कि है उधर पे चेंज कर दे दोबारा कर
स्टेट जो है यहाँ पे पाकिस्तान शायद आएगी, और इसका आया है 44 46,
4044
0 0
6 करेक्टर का पासवर्ड होना चाहिए।
5 6 कर दे 5 6। सर ये वैलिडिटी 25 इयर्स रखी है आपने,
25 ईयर तक ये वाली की जो है वो यूजेबल होगी, उसके बाद ये एक्सपायर हो जाएगी।
फिर क्या करना पड़ेगा?
25 ईयर, 50 साल लगा दो,
अब 25 साल,
अच्छा,
25 साल के बाद तेरी गारंटी नहीं है।
मतलब ये कि इसको हम इस की को यूज़ कर सकते हैं फ्यूचर में, हम नहीं जनरेट कर लेंगे ना अगर 25 साल एक्सपायर हो जाते हैं, ठीक है, प्रोग्राम में आके दोबारा से बिल्ड
तो फिर प्रोग्राम में आके ऐसे
ऐसे ही
करके न्यू की जनरेट कर लें।
तब तक प्रोजेक्ट ही डिलीट कर देंगे,
वो तो ज़ाहिर है इतना पुराना अगर 25 साल की एप्लीकेशन हो तो फिर काम की एप्लीकेशन होगी ना, उसको पूरा डिपार्टमेंट मैनेज कर रहा होगा।
सर आपकी तरह कोई बंदा हो तो
अब फेसबुक है तो फेसबुक के आगे देखो ना, मैसेंजर है, या फेसबुक के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें हैं, चैट हैं, वीडियो कॉल है, तो उनके पूरे पूरे डिपार्टमेंट्स हैं जो एक एक चीज़ को मैनेज कर रहे हैं।
डायरेक्ट 100 साल लगा दिए तो
रिमेंबर कर लेते हैं इसको ताकि फ्यूचर में ये वाला पासवर्ड का मसला ना पूछे। इसको APK आपने जनरेट करके कहाँ रखनी है, तो ये डी एंड्रॉयड वेब व्यू और इसमें APK generate कर रहे हैं।
जनरेट होने के बाद APK आपकी उस फोल्डर में पड़ी हुई होगी।
सही। बस अभी की होगी जी, मैं अब प्ले स्टोर पे
अब प्ले स्टोर पे पब्लिश करनी है।
सही है, अब आपका काम
सो ये इसने जनरेट कर दिया है APK। मैं इस पर क्लिक करता हूँ और मुझे ये ले जाएगा उस फोल्डर में जहाँ पर APK पड़ी हुई है।
फोल्डर में।
ये रही APK file. Clear. इसको हमने करना है अपलोड प्ले स्टोर पे।
तो अब वो जो वायरस नाम रखा था वो
वायरस वो तो डेस्कटॉप में पड़ा हुआ है, वो हमें कब यूज़ कराएगा, जब आप इसको नेक्स्ट टाइम अपलोड करोगे, मतलब ये APK upload.
उसका
अच्छा, उसके बाद जो मैं बता रहा
अगर हम लोगों ने
समझ
था आपको,
जी छोटी सी बात है, इसमें अगर हम लोगों ने जो एडिट करना होगा, एडिट करके तो वो खुद ब खुद अपडेट एडिट करके तो वो की हम दोबारा से वो जो बाहर आपने वायरस के नाम से रखी उसको दोबारा से अपडेट करेंगे, अपलोड करेंगे।
नहीं आई सर, दो बार ये
नहीं, की जो है वो ऐसी बन गई है, एक दफ़ा की बन गई, वो की किसकी बनी है, इस एप्लीकेशन की बनी है ना, ठीक है। तो अगर इस एप्लीकेशन को अपडेट कोई करना चाहे तो उसको इस की की भी साथ में ज़रूरत होगी। अपडेट के टाइम पे दो फाइल्स मांगता है, एक कौन सी
एक तो वो जो अंदर रिलीज के नाम से
APK और दूसरी की के नाम से, वायरस।
वायरस।
क्लियर। तो प्ले स्टोर के ऊपर आपने नॉर्मली जो है वो कुछ स्टेप तो कर लिए थे, जैसे ये प्ले स्टोर पे आए, कंसोल पे, यहाँ जाने के बाद आपने एक ऐड प्रोजेक्ट किया था, ठीक है। ऐड प्रोजेक्ट करके ये कुछ इन्फॉर्मेशन आपसे मांग रहा है।
सर वेबसाइट का क्या नाम है इसकी?
First one is language, second title, then कह रहा है अपलोड APK। APK हमने इधर से पिक करके सबसे पहले इसको दे दी, ब्राउज फाइल किया और APK इसको दे दी। क्लियर। APK upload होने के बाद सेकंड स्टेप है स्टोर लिस्टिंग। स्टोर लिस्टिंग में जो है डिफरेंट इंफॉर्मेशन पूछता है, जैसा कि ये रही स्टोर लिस्टिंग, ये प्रैक्टिकल ही हो रहा है जनाब, बड़ी मेहनत से बना है।
सर ये प्रैक्टिकल ही नहीं करवा सकते, शेयर नहीं।
स्टोर लिस्टिंग के अंदर सबसे पहली जो टाइटल हमने दिया था, डिस्क्रिप्शन शॉर्ट वन लाइन दी थी, जैसे ये दे रहा है एक। उसके बाद फुल डिस्क्रिप्शन, फुल डिस्क्रिप्शन में फीचर्स वगैरह सारे एक्सप्लेन करने चाहिए कि इस एप्लीकेशन में फ़ीचर्स क्या हैं।
ठीक है,
प्ले स्टोर पे जाके आप बाकियों को एक्सप्लोर करके देखो कि जो कन्वेंशन चल रही है। स्क्रीनशॉट्स पहले से ले लो। स्टोर लिस्टिंग के बाद आपने
ये स्क्रीनशॉट क्यों लेते हैं?
स्क्रीनशॉट्स ज़रूरत होते हैं ना, स्क्रीनशॉट्स भी देने पड़ते हैं, लिए भी थे आपने स्क्रीनशॉट्स स्टूडियो में आके लिए थे, याद है, यहाँ से आके।
ये बताया नहीं था सर ने। जैसे सर फेसबुक के आते हैं। Yes sir.
हाँ, वो तो मोबाइल के स्क्रीनशॉट है, वो किस तरह लिया जैसे कि
वो सर हमने
राइट क्लिक करके स्क्रीनशॉट का ऑप्शन था, यहाँ पर भी ऑप्शन था स्क्रीनशॉट।
और वो आपने दो तरह के लिए थे स्क्रीन शॉट,
यस, एक बॉर्डर के साथ और विदाउट बॉर्डर,
बॉर्डर वाला किस तरह लिया था?
दोनों ऑप्शन यहाँ आ जाते हैं। राइट क्लिक, सेव स्क्रीनशॉट, तो इसमें फिर ऑप्शन है कि आप फ्रेम कौन सा लगाना चाहते हो, कौन से मोबाइल का। लेकिन ये आजकल क्या करते हैं, नॉर्मल स्क्रीनशॉट लेते हैं, फिर उसको फोटोशॉप में लेके जाते हैं स्क्रीनशॉट को, फिर जो है वो डिफरेंट फ्रेम्स लगाते हैं। तो स्क्रीनशॉट्स कम अज़ कम जो है वो आप 3 तो लगाएं, एटलीस्ट 2 स्क्रीनशॉट रिक्वायर्ड हैं, लेकिन आप क्या करें 3 कम अज़ कम अपने साथ, ठीक है
तीन लगा
यहाँ तक हमने किया है।
जी हाँ। स्क्रीनशॉट ऐड करने के बाद कुछ मज़ीद चीज़ें भी मांग रहा था। हाई रेजोल्यूशन आइकन जो आपने डिज़ाइन करना है किस साइज़ में, 512 बाई 512।
ठीक है, वो भी हुआ।
उसके बाद एक कवर, ये दो चीज़ें जो है रिक्वायर्ड हैं, इसलिए इनके साथ ये स्टैरिक लगा हुआ है। यस हो रही है। ये दो चीज़ें बता दी, ठीक है। ये बताने के बाद आपके पास ऑप्शनल चीज़ है कि प्रोमो वीडियो, कि आप उस एप्लीकेशन की स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके यूट्यूब के ऊपर लगा दो और उसका लिंक यहाँ पर दे दो वीडियो का, कि आपका प्ले स्टोर पे सम टाइम होता है कि वो जो कवर होता है, कवर सेक्शन में पिक्चर के बजाय वीडियो होती है, तो उस पर क्लिक करने से वो वीडियो प्ले हो जाएगी,
वीडियो
अच्छा,
तो वीडियो क्या बताया आपने, वीडियो यूट्यूब पे अपलोड करके उसका लिंक लगा दिया।
जिसका URL आप यहाँ दोगे, वीडियो यस लिंक यहाँ पे। तो वीडियो मेकिंग के थ्रू आप डिफरेंट एडवर्टाइजमेंट टाइप भी बना सकते हो, या ऐप खोल के उसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके, मोबाइल में डिफरेंट ऐप्स हैं उसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके भी आप लगा सकते हो। एक प्रोफेशनल सी होनी चाहिए। उसके बाद स्टोर लिस्टिंग के अंदर ऑप्शन है कि एप्लीकेशन की टाइप क्या है, यहाँ पर गेम और एप्लीकेशन दो ऑप्शन है। Then हमने एजुकेशन सेलेक्ट की थी, यहाँ पर बिजनेस है। उसके अलावा ऑप्शनल के कंटेंट रेटिंग के जो है
हर कोई मतलब रेटिंग दे सकता है।
सिलेक्ट नो ये और चीज़ है, कंटेंट रेटिंग एवरीवन, कि हर कोई दे सकते है। बिल्कुल हमारे कंटेंट को रेटिंग कौन कौन दे सकता है, हर कोई दे सकता है। सॉरी ये और चीज़ है, ये कंटेंट रेटिंग यहाँ पे बनेगा। कंटेंट रेटिंग अभी एवरीवन चूज़ कर रहे हैं, आगे जाके ये कहेगा कि कंटेंट रेटिंग क्रिएट करो, जैसे कि ये रहा कंटेंट रेटिंग यहाँ आएगा। उसके बाद यहाँ पर आपने बतानी है अपनी अगर वेबसाइट बनी है, ये ऑप्शनल चीज़ें हैं।
ये वाली वेबसाइट ऑप्शनल है, अगर आपकी कोई वेबसाइट बनी है कि पहले वेबसाइट होती है फिर ऐप बनती है, ठीक है, या कोई जैसे ट्विटर की एप्लीकेशन है तो उसकी वेबसाइट भी तो है, तो ट्विटर वालों ने वो दी होगी, या ना हो तो इसको खाली भी छोड़ सकते हो, या कोई ब्लॉग भी लगा सकते हो, कोई ब्लॉग भी लगा सकते हो।
और अगर वेबसाइट ना हो मैंने स्टैटिक डाला हो
नो, इसके आगे स्टैटिक नहीं है, ईमेल के आगे स्टैटिक है।
तो
ये वो ईमेल है जिसके ऊपर आपको जो यूज़र्स हैं वो कांटेक्ट कर सकते हैं। प्ले स्टोर के ऊपर नीचे ये शो हो रही होती है ईमेल एड्रेस, ताकि अगर कोई आपसे कांटेक्ट करना चाहे तो इस ईमेल पे करेगा। तो ये कह रहा है कि ईमेल आप यहाँ पे पर्सनल ना रखो, ठीक है, पर्सनल ईमेल नहीं रखनी चाहिए, एक ऑफिशियल बनानी चाहिए जो सिर्फ और सिर्फ उस एप्लीकेशन के लिए हो।
हर एप्लीकेशन के लिए वो एक दे सकते हैं,
हर एप्लीकेशन के लिए अलग दें,
पर्सनल में सर आप क्या कह रहे हैं, पर्सनल में क्या आ गया?
मतलब वो पर्सनल यूज़ के लिए होती है, अलग से
पर्सनल नहीं देनी चाहिए यहाँ पर।
मतलब एक
Personal application,
बनी।
application है जो
personal email address यहाँ पर ना दें, यहाँ पर अपना ऑफिशियल वो दें जिसके ऊपर आपको पता है कि सिर्फ और सिर्फ मुझे उस ऐप से रिलेटेड मेल्स आनी है। क्लियर? किसी ने कोई लाइक उसके ऊपर रेटिंग दी है, कमेंट किया है, तो वो उसके ऊपर इंफॉर्मेशन आए, बजाय इसके कि आपको बाकी भी पर्सनल फ्रेंड्स वगैरह की उधर आ रही हों। दूसरा, ये चीज़ पर्सनल यहाँ पे नहीं डालनी चाहिए क्योंकि हाई जैकिंग में भी कोई यूज़ कर सकता है आपकी पर्सनल। पर्सनल में बहुत ज़्यादा चीज़ें आना शुरू हो गई हैं।
इन पर्सनल को अगर टू फैक्टर भी लगा रखे हैं
अगर एक और चीज़ लाइक मैं इस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा हूँ तो मैंने एक एप्लीकेशन इनकी बनाई, प्ले स्टोर पे लगाई, अगर मैं पर्सनल दे दूँगा तो ये मुझे छोड़ने के बाद क्या होगा, ये मुझे कहेंगे जी अपनी ईमेल दें जो आपने वहाँ पे डाली थी, हमें पुराने रिकॉर्ड लेने हैं, तो मैं पर्सनल थोड़ा ही नहीं दूंगा। हाँ, एक अलग सेपरेट बनाई हो जिसके ऊपर सिर्फ इस एप्लीकेशन की हद तक यूज़ था, तो फिर तो मैं इनको हैंड ओवर कर सकता हूँ। तो ये चीज़ है। प्राइवेसी पॉलिसी, जी हाँ, very important. Privacy policy, if you wish to provide privacy policy, जी ये थोड़ी कम्प्लेक्स चीज़ें हैं कि अगर आप, जी हाँ, अगर आपकी एप्लीकेशन के अंदर कुछ कंटेंट ऐसा है जो आपने रजिस्टर करवाया, there are some different institutes, इदारे होते हैं, गवर्नमेंट के भी इदारे होते हैं, वहाँ पे जाके अपना कंटेंट रजिस्टर कराना पड़ता है कि इसकी कॉपीराइट मेरे पास है।
वेरी इम्पोर्टेंट।
अभी मेरे जहन से उसका नाम निकला हुआ, ठीक है। जब एक प्रॉपर चीज़ बनती है तो वो क्या करते हैं, उसको रजिस्टर करवा लेते हैं ताकि फ्यूचर में अगर कोई वो कंटेंट कॉपी पेस्ट करता है तो हम उसको क्लेम कर सकें कि जी इसने हमारा कॉपी करके लगाया, केस कर सकते हैं उस पर। तो ये वो चीज़ है। तो अगर आपने नहीं ऐसा किया हुआ तो ये नीचे वाला ऑप्शन टिक कर दें, not submitting a privacy policy URL।
मतलब इसमें क्या होगा, कोई भी हमारा कंटेंट कॉपी कर सकता है।
मतलब अभी आपने जब नहीं बनाया हुआ, प्राइवेसी पॉलिसी कोई नहीं बनवाई, तो फिर आप जो है वो ये सेट कर दो।
वैसे ही बनता है इस तरह से वैसे ही
इंस्टीट्यूट्स होते हैं डिफरेंट, वहाँ जाके रजिस्टर करना पड़ता है। प्राइवेसी पॉलिसी में एक URL दिया हुआ है, वहाँ पे पूरी पॉलिसी आपने बताई हुई है अपनी एप्लीकेशन से रिलेटेड, तो ये वो भी URL हो सकता है। सेव ड्राफ्ट कर सकते हो और पब्लिश भी कर सकते हो, लेकिन फ़िलहाल हम सेव ड्राफ्ट कर रहे हैं क्योंकि हमें कुछ मज़ीद चीज़ें भी प्रोवाइड करनी है, जैसा कि कंटेंट रेटिंग, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने कहा था एक तो रेटिंग वो होती है ना जो हमारे यूज़र्स देते हैं हमारी एप्लीकेशन को, एक रेटिंग वो होती है जो गूगल खुद देता है हमारी एप्लीकेशन को।
गूगल
तो उसके लिए आपको कंटेंट रेटिंग में आना, ये आपसे कुछ क्वेश्चन करेगा।
ये देखें ना, कॉपी वगैरह का तो नहीं पूछ रहे हैं, कॉपी वगैरह की कोई बात नहीं है।
हाँ नहीं, ये इंफॉर्मेशन लेगा आपसे भी कुछ। क्वेश्चन एयर आ गया जी कि can user of this application interact और exchange content with other users, कि इस एप्लीकेशन का जो यूज़र है वो किसी और यूज़र के साथ information through this application share कर रहा होगा। अगर तो सिर्फ इंफॉर्मेशन रीड कर रहा है तो फिर ठीक है, अगर उसमें चैटिंग वगैरह का कुछ इस तरह सीन है तो फिर आपका यहाँ पे आएगा येस कि थ्रू this app,
फिर ये एप्लीकेशन होती है। अच्छा, और अगर वो हमें नहीं वापस ही नहीं कर रहा, अगर जैसे कहते हैं ना आपकी ये चाहिए तो हमें कर रहा, उसमें तो ये यस यस।
उसमें फिर येस होगा कि कर रहा है। Does this app share your provided personal information with third parties? क्या ये एप्लीकेशन शेयर करेगी यूज़र की प्रोवाइड की हुई पर्सनल इंफॉर्मेशन किसी और थर्ड पार्टी को, लाइक कोई और कंपनी हमें कहे या कोई हमारा दोस्त कहे जी इस अपनी एप्लीकेशन के यूज़र्स की पर्सनल इंफॉर्मेशन मुझे दे दो।
यहाँ पे तो हम लोग वैसे भेज सकते हैं।
गलत बात है, गलत बात, गलत बात।
अच्छा।
Does the application share user content physical location to other users? क्या यूज़र की लोकेशन गेट करके किसी और यूज़र को ये एप्लीकेशन दे रही है? ठीक है, तो ये भी वेरी सिंपल कोड था जैसे मैंने आपको GPS का काम करवाया था। दो लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड किसी को मैसेज कर रहा है, गेट करके फायरबेस पे अपलोड कर दे, डेटाबेस में भेज दे, कहीं भी हो सकता है। Does this app allow user to purchase digital goods? No, इससे हम कोई डिजिटल कोई परचेजिंग नहीं कर रहे, लाइक इस ऐप के अंदर जो है वो कोई इंफॉर्मेशन क्रेडिट कार्ड की इंटर होके कोई परचेजिंग नहीं होगी।
सही। अच्छा, दूसरा यही क्वेश्चन उन्होंने डाउन
जैसे जैसे वो है ना, नहीं ये तो हो गया ना, इसको हमने कर लिया सेव, फिर रेटिंग देगा हमें एक और भी शायद होती कैलकुलेट, यस 3+ होती है मोस्टली, सारे सारे 9 हुए हैं।
रेटिंग भी 3
अप्लाई रेटिंग, ये आ गया 3+ रेटिंग, क्लियर। इसको कर दिया हमने अप्लाई कि ये वाली रेटिंग अप्लाई कर दो। अगर आपको बहुत ही बुरा लग रहा है तो आप दोबारा से क्वेश्चन नया ले सकते हो और दोबारा से फिल करके न्यू रेटिंग वो असाइन कर सकते हो।
मगर 3 से ज़्यादा देता ही नहीं होता।
हाँ होता है ऑप्शन
3 से ज़्यादा तो होता
तो उसमें यह है कि हमें ये ऑप्शन यस करने पड़ेंगे।
बिल्कुल। उसके बाद प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन में आप फ़िलहाल तो फ्री रख रहे हो, अगर पेड करोगे तो नीचे ही आपसे अकाउंट मांगेगा कि अगर कोई पेमेंट करता है तो डायरेक्ट पैसे आपके अकाउंट पे आएंगे।
ये इधर सही है
पहले पहले जब ये प्ले स्टोर बनाना तो बहुत सारे लोगों ने ऐप्स बना के डाली। हमारे लिए जो है जैसे 1-2 रुपये मैटर करते हैं, नहीं करते ना, नहीं करते। तो जो फॉरेनर्स हैं उनके लिए $1 कुछ मैटर नहीं करता, हमारे लिए $1 is 100 rupees है कि नहीं। तो
$5 रखना, इनका $5 रखना।
आपको मैं एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, देखिए एक एप्लीकेशन अगर आपकी, यहाँ से हम देखते हैं कैटेगरीज में आके
है।
टॉप फ्री, टॉप पेड। अब इन पेड में से ये देखो 110 की है, मतलब इसको मैं सपोज कर लेता हूँ $1, ठीक है ना।
$1.1।
हाँ, अब ये एप्लीकेशन जो है वो कितने लोगों ने डाउनलोड की होगी, इसको पे करके यूज़ किया होगा, ये ज़रा देखते हैं हम।
ऊपर था ऊपर था
इंस्टॉल्स जो हैं वो 10,000 से 50,000, ठीक है, हाँ के बीच हैं, ठीक।
के बीच
तो हम मिनिमम लगा लेते हैं कि 10,000 तो लाजमी है ना, ठीक है। तो यहाँ पर हम ज़रा इसको करें,
अच्छी खासी
जी हाँ,
आपकी और अनीस के साथ सबक बात हमारे
अनीस,
नहीं देखना सर
ये एप्लीकेशन, सॉरी मैंने कैलकुलेटर ओपन करना था, Calculator,
Multiply 160
standard
yes,
168
multiply by 110, कम से कम ये 11
10,110
16
जी, 11 लाख बन रहा है अगर हमारे 10,000 डाउनलोड्स हों।
सही है। ये तो कुछ भी नहीं, मैं तो
11 लाख
वही सर, ये तो मंथली तो नहीं आ रहा ना सर, ये तो वो आ रहा है कि सर टोटल
एक एप्लीकेशन से,
ओवरऑल।
अप कर दिया है।
टोटल 11 लाख।
हाँ तो कम है 11।
यार मैं कोई करता हूँ एड्स में तो उसने अच्छे खासे कमा लिया ना।
अच्छा, अब लगाओ ना ज़रा ये जी, इसके अंदर जो एड्स दिखाएगा वो, अगर आप अपर लिमिट लगाओ तो फिर 11 मल्टीप्लाई बाय आगे की देख लो, फिर
हाँ अभी 11 लाख
ये तो तकरीबन 50 तक चले जाते हैं, 50 लाख।
ज़्यादा गए।
क्लियर? तो ये एक एप्लीकेशन से कर रहा है, हालांकि इसके बैड भी आ रहे हैं, देखें।
और इसके एड्स के पैसे अलग से होंगे। और एड्स पेड पे की एड्स लग सकती हैं या पेड्स पे भी नहीं लग
सर लिखा था it's not bad at all, आप बैड बोल रहे हो।
नहीं, पेड के अंदर भी एड्स आते हैं। अच्छा, not necessary something it would like have some time.
अच्छा मेरी बात सुनिए, ऊपर जाए सर, इसमें हो क्या रहा है बेसिकली?
जी, इस ऐप के अंदर क्या हो रहा है?
जी
Complement your mobile screen with exclusive and premium looking black icons. ये थीम चेंज कर रहे हैं, आइकन्स चेंज कर रहे हैं, ये रहे इसके फीचर्स।
सर बनाना शुरू करते हैं हम तो।
सकती? अच्छा और क्या बोलते हैं सर?
तो अगर आप लोग जो है वो मतलब इसको रखते हो 1 रुपीज़, 1 रुपीज़, तो अगर 1 लाख डाउनलोड होते हैं तो 1 लाख रुपया तो आ गया ना ऑन डाउनलोडिंग।
सर एक बात तो, हमने एडसेंस पे हर चीज़ कर ली है हमने।
हाँ, पाकिस्तानी नहीं परचेज करते, पाकिस्तानी जो है क्रैक्स ही ढूंढते हैं।
नहीं सर मैं वो नहीं बोल रहा, अल्लाह के मामले मैं ये बोल रहा हूँ ना
आपने दो ऑप्शन थे तो हमने अभी फ़िलहाल इसको फ्री रख दिया। फ्री रखने के बाद हम जो है बता सकते हैं कि कहाँ कहाँ दिखानी है। सिलेक्ट ऑल कंट्रीज़ कर लो, सभी कंट्रीज़ में जो भी यूज़र्स हैं प्ले स्टोर पे वो अगर आके सर्च करते हैं तो आपकी एप्लीकेशन आएगी, लेकिन टॉप पे नहीं आती हमेशा।
सर, यूँ हो सकता है सर, यूँ हो सकता है कि हम गिने चुने मुल्क हैं उधर मतलब पेड रख ले और बाकी कुछ पाकिस्तान में फ्री रख ले।
सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन करनी पड़ती है इसमें भी।
ये तो आगे बात पहले
पाकिस्तान वाले के लिए पेड दी।
क्लियर?
अच्छा
ये क्या चीज़ है?
सर, आपने कहा था टैक्स लगाना होता तो वो कहाँ पे लगाना सर? आपने एप्लीकेशन अपलोड करते हैं
कौन से टैग?
वो टैग तो ऐड वाला टैग था ना सर।
नहीं, यहाँ पे टैग नहीं है, टैग का ऑप्शन।
तो एप्लीकेशन की सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन किसे कहते हैं?
उसके जो है वो डिफरेंट और वेब पेजेस पे जो है वो लिंक्स लगा के, बैक लिंक्स लगा के, शेयरिंग लगा के, यूज़र्स जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा आके प्ले स्टोर पे जो सर्च करते हैं उससे वो ऑप्टिमाइजेशन होती है।
मतलब वेबसाइट्स पे।
आपने मतलब कि थर्ड पार्टी रिसोर्स यूज़ करके उनको लेके आना है प्ले स्टोर के ऊपर। जैसे नाइकन सिर्फ लिखो ना तो ऐप नहीं आएगी, नाइकन कॉलेज लिखोगे तो आ जाएगी।
नहीं। और नाइकन कॉलेज से
उसके बाद जब आप पब्लिश पे क्लिक करोगे ना तो ये उसी टाइम पब्लिश नहीं करती। ये क्या करेंगे, ये आपको एक यहाँ पर डायलॉग में कहेंगे कि आपकी एप्लीकेशन पब्लिश होने के लिए हमने सबमिट कर ली है। गूगल जो है वो तकरीबन 5 घंटे लेगा, उसकी सर्जरी करेगा आपकी एप्लीकेशन की। तकरीबन 5 घंटे लिए थे मेरी एप्लीकेशन को देखने, फिर उसके बाद उन्होंने
तो आप लोगों ने लगाते हैं मतलब,
फिर आपको ईमेल आती है, डायरेक्ट पब्लिश होगी।
पब्लिश हो जाती है, ईमेल भी भेज देते हैं और पब्लिश भी कर 5 घंटे बाद तकरीबन,
तो उसमें अगर कोई मसला हो तो फिर नहीं करेंगे।
फिर वो नहीं करते हैं।
सर ये इन्होंने भी कोई रेस्टोरेंट के बारे में दिया
तो मसला किस किस्म का होगा
बिल्कुल,
हुआ है ना, Ribs restaurant.
जो वो अपलोड नहीं करेंगे?
जिसमें फुली किसी चीज़ की कॉपी की हो, जिसके ऊपर किसी ने प्राइवेसी पॉलिसी बताई हुई हो और आपने ना फॉलो किया।
सर मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ, मतलब कि
प्राइवेसी पॉलिसी में मेंशन होता है ना कि अगर कोई कॉपी करना चाहते हैं तो कितना परसेंट करना, ये चीज़ मेंशन होती है,
तो हम यहाँ पे हमने वाला तो नहीं किया सर।
सर हम किसी बैंक के साथ अगर ये करें, हम किसी बैंक के साथ अगर ये करें कि ऐसा कोई ऐप बना के दे कि वो कहीं पे भी हो और वो मतलब वो ऐप खोले और उससे मतलब पास कोई बैंक पता लग जाए, मतलब हम अलाइड वालों के साथ अगर ये बात करें कि पास अलाइड बैंक हमें बता दे वो GPS के थ्रू, तो ये ऐप वो चलेगी ना?
कर सकते हैं बिल्कुल। चलिए
चलिए।
अलाइड बैंक से एक बार बात करते हैं।
जी, इसमें कोई क्वेश्चन?
अच्छा नहीं
मैं क्वेश्चन भूल गया करना था। सर ये वेबसाइट का नाम क्या है, मुझे बताइए।
कौन सी
यही
जिस पे ये करनी है?
करनी है, अपलोड उस पर करनी है।
console.play.google. में जाओ और कंसोल में जाना है।
अच्छा हाँ सर, हम लोगों ने आपको प्राइवेसी का तो नहीं बताया, प्राइवेसी हम लोगों ने आपको सेट नहीं की, तो फिर हमारा कोई कंटेंट कॉपी करे।
नहीं किया करें, हाँ
अच्छा, तो वो प्राइवेसी हम लोग जब हम लोग किसी को कॉपी नहीं करेंगे तब ये प्राइवेसी लगा सकते हैं, तो ये प्राइवेसी लगाएंगे किधर, हम लोग ये तो
बिल्कुल, वो मैंने बताया ना, there are some companies, उन कंपनी में जाके हमें रजिस्टर करना पड़ता है कि ये कंटेंट हमारा है, ठीक है।
अच्छा,
उसके अलावा प्राइवेसी पॉलिसी आप वैसे भी किसी URL पे लिख सकते हो, किसी वेबसाइट की वेब पेज बनाया, पोस्ट बना दी, प्राइवेसी पॉलिसी की पोस्ट है, तो उसका URL ले लिया, URL वहाँ पे जाके पोस्ट कर दिया कि जी उसमें आप बता रहे हो कि आप हमारा ये लिखा हुआ कंटेंट है, आप इसमें से इतना परसेंट यूज़ कर लो। क्लियर? तो कल के फ्यूचर में
तो ये तो अभी किसी की एप्लीकेशन से कोई भी कॉपी कर सकता है, और जैसे मैंने आपको दी तीन एप्लीकेशन A to Z से
हाँ तो वो उसके ऊपर प्राइवेसी पॉलिसी किसी ने मेंशन नहीं की हुई ना, वो ओपन है। अब देखो ना ABC है, अब आप एक एप्लीकेशन बना रहे हो जो ABC सिखाती है बच्चों को, बच्चों के लिए ABC लिखी हुई है अल्फ़ाबेट्स, आप ए पे क्लिक करते हो, A
बंदा इस तरह की एप्लीकेशन बना भी सकता है।
A यार
B C यूँ, तो या A for Apple, clear. तो वो हर कोई अगर वो करेगा तो वो बिल्कुल कर सकते हैं, एक ओपन सी चीज़ है, कॉमन सेंस की बात है कि ABC A to Z होती है, नई चीज़ें क्या इंट्रोड्यूस करनी।
सर वहाँ पे हम साउंड कैसे लगाएंगे,
आप साउंड जो है अपनी बनाओगे, इसमें यही नई चीज़ हो सकती है।
साउंड बनाएंगे कैसे,
बताओ जी। Text to speech, there are some software, text to speech software, आप इवन के यहाँ से कर सकते हो, गूगल के ट्रांसलेटर से भी आप टेक्स्ट टू स्पीच गेट कर सकते हो।
नहीं तो ये उसमें क्या कहते हैं, कोडिंग करेंगे आगे।
कोडिंग कैसे करेंगे ये पूछिए उसे किसी उसमें,
बटन क्लिक पे ऑडियो कैसे प्ले हो, ये कह रहे हो?
नहीं, ऑडियो में मतलब एक बटन को क्लिक करें, साथ ही बीप देगा।
तो यही बोल रहे हैं कि कैसे।
बी वही ना, आवाज़ आए, बी पड़े, ऑडियो प्ले होगी ना, ये बता देता हूँ।